नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल जियो News में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी अब तक की सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण खबरें। तो दोस्तों, वीडियो को बिना भागाए हुए पूरा अंत तक देखिए। दोस्तों, मुसलमानों में तलाक का अधिकार सिर्फ मर्दों को है। जाने महिलाएं कैसे अपने पति को छोड़ सकती है। जी हां दोस्तों, तीन तलाक कानून को लेकर के इस वक्त बहस अपने चरम पर है। इसके हर पहलू पर बात की जा रही है। राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के साथ ही अब तीन तलाक का कानून बन चुका है और अब किसी मुसलमान मर्द के लिए एक साथ तीन तलाक देना महंगा सौदा होगा। उसे तीन साल की सजा हो सकती है और इसके साथ ही जुर्माना भी भरना पड़ सकता है। ताजा कानून के मुताबिक एक साथ तीन तलाक देने पर पुरुष की बिना वारंटी गिरफ्तारी होगी और पुलिस जमानत भी नहीं दे सकती है, बल्कि पत्नी की बात सुनने के बाद ही मजिस्ट्रेट जमानत दे सकता है। तलाक को लेकर के भले ही कानून ने मर्दों पर शिकंजा कसा है, लेकिन तलाक का अधिकार सिर्फ मर्दों को है। आखिर मुसलमानों में औरतों को अपने पति का छोड़ने का अधिकार है या नहीं? तो आइए जानते हैं कि कैसे कोई पत्नी अपने पति को रिश्ता तोड़ करके अलग हो सकती है। जी हां दोस्तों, इस्लाम में शादी खत्म करने से चार तरीके हैं। चार में से एक तरीका मर्दों के लिए, जबकि तीन तरीके औरतों के लिए हैं। ये चार तरीके हैं: तलाक, तफवीज ए तलाक, खुलाव और फख्त ए निहाद। शादी तोड़ने के लिए तलाक का अधिकार मर्दों को है, तो इसी तरह से शादी को खत्म करने के लिए तफवीज ए तलाक, खुलाव और फख्त ए निकाह का अधिकार औरतों को है। आपको बता दें कि तफवीज ए तलाक क्या होता है। दोस्तों, शादी तोड़ने के इस तरीके से मर्द तलाक देने का अधिकार सिर्फ बीवी के सुपुर्द को देता है। मर्द कभी भी ये हक औरतों को दे सकता है। निकाह के वक्त या निकाह के बाद भी अगर ये अधिकार मिल जाता है तो महिलाएं भी मर्द को तलाक देकर के अपना रिश्ता अलग कर सकती हैं। खुलाव में होता क्या है कि महिलाओं ने शादी तोड़ने का ये तरीका सबसे ज्यादा चलन में है। उनके पति के साथ उनका निकाह नामुमकिन है तो खुलाव का तरीका अपनाती है। इसमें औरत मर्द से तलाक देने को कहती है। अगर पति तलाक देने से इनकार करता है तो महिलाएं फख्त ए निकाह का रास्ता अख्तियार कर सकती है। इस तरीके से औरत काजी के पास जाती है और कहती है कि उसका उसके पति के साथ निबाह मुमकिन नहीं है तो रिश्ता तोड़ दिया जाए, तो काजी शादी को खत्म कर देता है। हालांकि इसमें औरतों को शादी तोड़ने की मुनासिब वजह वहां पर बतानी होती है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। तो दोस्तों, आइए जानते हैं अगली खबर में। सोनभद्र उन्नाव नहीं, आजम खान पर एकजुट हो रही है सपा। जी हां दोस्तों, उन्नाव रेप पीड़िता में एक्सीडेंट मामले के समाजवादी पार्टी उग्र प्रदर्शन और मुआवजे तक ही सिमट गई है। वहीं सोनभद्र मामले में वह सियासी माइलेज लेने में पीछे छूट गई है। उत्तर प्रदेश में अपनी साख बनाने के साथ ही योगी सरकार को घेरने के लिए उनके पास सोनभद्र, उन्नाव जैसे मौके थे, लेकिन पार्टी उस मौके को भुला नहीं पाई है। अब समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता आजम खान के लिए अपनी लड़ाई शुरू कर दी है। उधर उन्नाव रेप पीड़िता जिंदगी और मौत से संघर्ष कर रही है, लेकिन उसे इंसाफ मिलना नहीं दिख रहा है, क्योंकि इस मामले का कथित आरोपी BJP विधायक कुलदीप सेंगर पार्टी में बने हुए हैं। वहीं विपक्ष का दावा भी अब तक बेअसर रहा है। हालांकि सपा प्रमुख अखिलेश यादव पीड़िता से मिलकर के लखनऊ के ट्रामा सेंटर पहुंचे थे। उन्होंने पीड़िता के परिवार को 10 लाख रुपए और घायल वकील के परिवार को 5 लाख रुपए की आर्थिक सहायता मुहैया कराई है। लेकिन पार्टी अब जौहर यूनिवर्सिटी मामले में फंसे आजम खान के लिए लड़ाइयां शुरू कर दी है। वहीं समाजवादी पार्टी सांसद आजम खान की मुश्किलें लगातार बढ़ती दिख रही है और हाल ही में आजम खान के बेटे अब्दुल्ला आजम खान को हिरासत में ले लिया गया था। हालांकि उन्हें जमात, जमानत मिल गई है। अब अब्दुल्ला आजम खान जौहर यूनिवर्सिटी के गेट पर मौन धरने पर बैठ गए हैं और समर्थक में पार्टी में भी उतर गए हैं। आपको बता दें कि मंगलवार को रामपुर की जौहर यूनिवर्सिटी के लाइब्रेरी में पुलिस ने छापा मारा था। वहां से ऐसी कई किताबें बरामद की गई है जो कि मदरसा आलिया से चोरी हुई है। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि गुजरात के वडोदरा में और खराब हो सकते हैं हालत। अगले पांच दिन में भारी बारिश का हाई अलर्ट। जी हां दोस्तों, भारी बारिश से गुजरात के वडोदरा में बाढ़ के हालत बन गए हैं। पूरा शहर तालाब में तब्दील हो गया है। भारी बारिश और खराब मौसम की वजह से हवाई और रेल सेवा पूरी तरीके से बाधित हो गई है। अहमदाबाद में भी भारी बारिश के बाद जल जमाव होने से लंबा जाम लग रहा है। वहीं गुजरात के नाडिया में हो रही तेज बारिश के अंडरपास पानी डूबने से यातायात पूरी तरीके से ठप हो गया है। वडोदरा में बुधवार को हुई मूसलाधार बारिश से आम लोगों का जनजीवन पूरी तरीके से अस्त व्यस्त है। वडोदरा में 14 से 18 इंच तक भारी बारिश दर्ज की गई है। जल जमाव के चलते लोगों के वाहन सड़कों पर फंस गए हैं और हालात को देखते हुए डीएम ने सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों में गुरुवार को बंद रखने का आदेश दे दिया है। वहीं मौसम विभाग ने अगले पांच दिनों तक तेज बारिश का जारी अलर्ट किया है। आपको बता दें कि गुजरात के मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने बुधवार को वडोदरा में हुई भारी बारिश और वहां के हालत का जायजा लेते हुए गांधीनगर में स्टेट कंट्रोल ऑफिस पहुंचे, जहां उन्होंने आपातकालीन सेवाओं की बैठक की है और इसके साथ ही आपातकालीन हालत से निपटने के लिए प्रशासन को 24 घंटे एक्टिव रहने के लिए इमरजेंसी कंट्रोल रूम में शुरू कर दिया है। वडोदरा में एनडीआरएफ की टीम ने बाढ़ में फंसे लोगों को रेस्क्यू किया है। वडोदरा के अलग अलग शहर में, अहमदाबाद में भी भारी बारिश से शहर को टापू बना दिया है। सड़कों पर सैलाब आ गया है। कई इलाकों में भारी बारिश के पानी घुटनों तक आ गया है। मध्य गुजरात के कई शहरों में मूसलाधार बारिश के शहरों में जल जमाव और नदी नाले उफान पर हैं। आपको बता दें कि गुजरात में बीते तीन दिनों से मूसलाधार बारिश हो रही है। दक्षिण गुजरात और उत्तर गुजरात में भी जल जमाव से बारिश हो गया है।
वहीं अगले पांच दिनों के लिए मौसम विभाग ने राज्य में भारी अलर्ट जारी किया है, जिससे हालत और भी बिगड़ने की आशंका जताई जा रही है। जी हां दोस्तों, अगली खबर में आपको बता दें कि चीन सरकार का आदेश, बीजिंग से चुन चुनकर मिटाए जाएंगे इस्लामिक सिंबल। जी हां दोस्तों, चीन की राजधानी बीजिंग में इस्लाम से जुड़े प्रतीकों को हटाया जा रहा है। प्रशासन हालात रेस्टोरेंट से होकर के मूड स्टॉल तक हर जगह अरबी भाषा में लिखे शब्दों और इस्लाम समुदाय के प्रतीकों को नामो निशान मिटा रहा है। राइटर्स एजेंसी के मुताबिक अधिकारियों ने बीजिंग के रेस्टोरेंट और दुकानों में कर्मचारियों को इस्लाम से जुड़ी सभी तस्वीरों जैसे कि चांद, अरबी भाषा में लिखा हलाल शब्द बोर्ड को हटाने का आदेश दे दिया है। बीजिंग में नूडल्स की एक दुकान के मैनेजर को सरकारी कर्मचारियों ने दुकान पर लिखे हलाल शब्द को ढकने के लिए कहा और ऐसा होने तक वो वहीं खड़े रहे। मैनेजर ने बताया है कि उन्होंने यह विदेशी संस्कृति है और आपको चीनी सभ्यता को ज्यादा से ज्यादा अपनाना चाहिए। आपको बता दें कि 2016 से ही चीन में अरबी भाषा और इस्लामिक तस्वीरों के इस्तेमाल के खिलाफ कैंपेन चलाया जा रहा है। चीन चाहता है कि वह अपने राज्य में सारे धर्म चीन की मुख्य धारा की संस्कृति के रूप में हो। इस्लामीकरण के खिलाफ चलाए जा रहे इस कैंपेन के तहत मध्य पूर्वी शैली में बनी मस्जिद गुंबदों को भी तोड़ तोड़ा जा रहा है और उन्हें चीनी शैली में पंगोडा के रूप में तब्दील किया जा रहा है। चीन ने दो करोड़ की मुस्लिम आबादी है। आधिकारिक तौर पर चीन में सभी को धार्मिक स्वतंत्रता है, लेकिन असलियत में सरकार कम्युनिस्ट पार्टी की विचारधारा के प्रति वफादार रहने के लिए हर नागरिक को बाध्य कर रही है। चीन की नजर सिर्फ मुसलमानों पर ही नहीं, बल्कि प्रशासन के कई अंडरग्राउंड चर्च को भी वो बंद कर दिया है। कई चर्च में कॉन्फ्रेंस को सरकार को अवैध घोषित करके उसे हटाना पड़ रहा है। आपको बता दें कि 2009 में शी जिनपिंग प्रांत में उइगर मुस्लिम समुदाय और हान चीनी सदस्यों के लिए बीच बहुत बड़े दंगे हो रहे थे, जिसके बाद से चीन ने कथित आतंकवाद विरोधी अभियान शुरू कर दिया था। चीन में मुसलमानों के खिलाफ अनुचित बर्ताव, खास करके मुसलमानों पर कड़ी निगरानी और उन्हें सामूहिक रूप से हिरासत केंद्र में रखने के कदम के खिलाफ पश्चिमी देशों में जमकर के आलोचना हो रही है। चीन सरकार तर्क दे रही है कि शी जिनपिंग प्रांत में उनकी कार्रवाई धार्मिक चरमपंथ को रोकने के लिए जरूरी है। अधिकारियों ने इस्लामीकरण के प्रसार के खिलाफ चेतावनी जारी की है कि मुस्लिम अल्पसंख्यकों पर नियंत्रण मजबूत कर दिया गया है। विश्लेषकों का कहना है कि सत्तारूढ़ कम्युनिस्ट पार्टी को चिंता सता रही है कि विदेशी प्रभाव को धार्मिक समूहों पर उसका नियंत्रण करना काफी मुश्किल हो जाएगा। जी हां दोस्तों, अगली खबर आपको बता दें कि फिर मुश्किल में अमेरिकी इकोनॉमी 2008 की मंदी के बाद पहली बार घटे ब्याज दरें। जी हां दोस्तों, अमेरिका के केंद्रीय bank फेडरल रिजर्व ने साल 2008 की मंदी के बाद पहली बार ब्याज दरें घटाई है। अर्थव्यवस्था में फिर किसी गिरावट की आशंका से बचने के लिए फेडरल रिजर्व ने यह कदम उठाया है। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ब्याज दरों को दो से दो दशमलव दो पांच फीसदी के बीच रखना यह तय किया गया है, जिसका असर क्रेडिट कार्ड और कई तरह के लोन पर होगा। फेडरल रिजर्व ने बेंचमार्क दरों के बीच चौथाई फीसदी की कटौती कर दी है। फेड के इस घोषणा के बाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल और सोने की कीमत में भारी गिरावट आ गई है। कच्चा तेल एक दशमलव जीरो छह डॉलर प्रति बैरल घट करके तिरसठ दशमलव नौ नौ डॉलर पर पहुंच गया है। अमेरिका में अक्टूबर के लिए गोल्डन क्यूब पर निपटारा जीरो दशमलव चार फीसदी घटा करके एक हजार चार सौ इकतीस दशमलव आठ जीरो डॉलर प्रति औंस हो गया है। इस खबर से अमेरिकी बाजार निराश है और वहां के शेयर बाजार में भारी गिरावट आई है। इस वजह से यहां के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने यह संकेत दिया है कि फेडरल रिजर्व बैंक ब्याज में कटौती कर रहा है।